नमस्कार आप सभी को मैं डॉक्टर विजदेवी सिंग आप सभी का स्वागत करता हूँ इस्तगवाल करता हूँ अभिनंदन करता हूँ आज केस सूपर सेशन में जहां मज़ा हैगा आप सभी को बेटरेन प्रेस्टनों की इस क्लास में सबसे पहले एक मोटिवेशनल कि कह सकते हो words कह सकते हो line कह सकते हो कहना चाता हूँ आप सभी से सफलता है मैंने नहीं रखते है मैंने ये रखता है कि हम किस speed के साथ में किस दिशा में आगे बढ़ते हैं इसलिए हमेशा कहता हूँ ँए अधिक्तर जो सफल लोग है अन्होंने अपने जीवन में जीहां आगे बढ़ते समय असफलता हाथ लगती है तो घब राइएगा मत क्योंकि ये सफलता की सुरुवात है और आपकी इसी सफलता की सुरुवात में पहला प्रस्न आपके लिए है ज़्यादा टफ नहीं है आसान प्रस्न है बस सोचते हुए समझते हुए जबाब दीजेगा कहत है कि among all human beings there is no distribution of intelligence कहते सब बुद्धी के वित्रण के बारे में ये प्रस्न पूछा गया है आसान प्रस्न है बहर ज़्यादा लेकिन सोचकर जबाब देना है आप सभी को क्या कहोगे कि सभी मनुष्यों के बीच में बुद्धी का वित्रण नहीं होता है कैसा नहीं होता है आप बताईएगा समान नहीं होता है क्योंकि जो बुद्धी की बात कर लिजेगा आप बुद्धी की बात करेगा एक ही बात है चाहे आप सारीरिक जो छमताए हैं हमारी आप उनकी बात कर लिजेगा चाहे आप नैतिकता की बात कर लिजेगा चाहे आप बात कर लिजेगा स तो पहले question का जबाब B रहेगा इसी को आपने कहा है व्यक्तिगत विविनता है कहता है आकलन के बारे में निम्द लिकित कतनों में से कौन सा कतन सही है देखेगा ये बात आपको underline रखनी होगी कि सही पूचा है या गलत पूचा है यहाँ पर कहता है which of the following statement about assessment are correct correct पूचा है आपसे कहता है कि आकलन से विद्यार्तियों को यह साहता मिलने चाहिए कि वे अपनी सक्तियों और रिक्तियों को देख सके और सिक्षक उन्हें ठीक कर सके ये जवाब आपका बिल्कुल सही है अगला कहता है आकलन तभी सार्थक होता है जब विद्यार्तियों का तो नात्मक मुल्यानकन भी हो, ये गलत जबाब है आपका, आकलन केवल इसमरन सक्ति, बोधन और अनुप्रयोग का ही होना चाहिए, तीन का ही होना चाहिए, ये भी जबाब क्या रहेगा आपका, गलत जबाब रहेगा आपका, ये सही जबाब रहेगा, अगला कहता है कि आक सकती का ही नहीं होना चाहिए बलगी किसका होना चाहिए बोधन और अनुप्रयोग का भी होना चाहिए मतलब सी जबाब आपका ये भी आपका सही है तो अंसर क्या बनता है फॉस्ट एंड थर्ड और फॉस्ट एंड थर्ड का मतलब आपका डी जबाब सही है बहुत बढ़िय विक्सित करके उन्हें अधिका दिक ग्यान अर्जन हे तू अभी प्रेरन प्रदान कर सकता है यह कथा निंद लिकित में से किसका माना जाएगा टीचर वाइ डेवलपिंग देवलपिंग देश्परिट और कम्पेटिशन इन दा इस्टुडेंट्स किसके द्वारा दिया गया मुझे लगता है कि जब आप ज्यादा सोचेगा नहीं इसमें गेट्स कहा मेंग्डोनल्ड कहा बुडवर्थ कहा या क्रो क्रो कहा तो लाटलो इसका जो आंसर रहेगा वो क्या रहने वाला है क्रो क्रो रहेगा definition है इसलिए मैंने पहले ही आपको बता दिया है समय नहीं कराब करेंगे क्या कहा है नो ने यह जो प्रतियोगीता की जो भावना होती है हम इसके द्वारा बच्चों को क्या कर सकते है इसके द्वारा हम बच्चों को motivate कर सकते है याद करने का तरीका क्या रहेगा कि यदि कोई आपसे कहे कि अभी प्रेरणा ये कहा है आपसे कि अभी प्रेरणा is called to competition का मतलब आपका क्या रहेगा प्रतियोगीता और ये किस ने कहा है तो आपका जबाव रहेगा क्रो एवं क्रो बस इतना ध्यान रटना है आपको कि किस के द्वारा कहा है कि प्रतियोगीता के द्वारा हम बच्चों को motivate कर सकते हैं तो आपका जबाव रहेगा क्रो एवं क्रो के द्वारा means first answer आपका सही है जल्दी आजएगा next question की तरफ अच्छा प्रेस नहीं है सोच समझ का जबाब दीजेगा कहता है जो छात्र कक्षा में दूसरों को परेशान करते हैं जो बच्चे क्लास में अन्य बच्चों को परेशान करते हैं उनके पास space दे रखा है blank आपको प्रकार की सीखने की सेली होने की संभावना होती है कहता है गती समवेदी इस पर सुन ही है स्रेवर्ण और द्रश देखो भईया अब यहाँ पर आप कहोगे साथ समझ में नहीं आया कोई बात नहीं इसका बहुत answer easy है और ability क्या रहेगी आपकी कि इस तरह से आपको समझना है कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो क्लास में उच्छल कूद करते हैं कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जो दूसरों को छेड़ते हैं कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जो एक जगे नहीं बैठते जंप करते यहाँ वहाँ चलते हैं दरसल में ऐसे जो बच्चों को आपने कहा है, वो गती समवेदी, काइनेस्टिक होता है, तो जो बच्चा silently नहीं बैटेगा, जो बच्चा देखकर नहीं सीखेगा, जो बच्चा उचल कूद करेगा, वो बच्चा किस टाइप से सीखने की चौंस रहेंगे, आपका जबाब ये उचल कूद करते हैं क्लास में, ये जवाब है आपका, उचलते रहते हैं, उचलते रहते हैं भईया ये, ये बच्चे उचलना, कूदना, ये दोड़ कर आपका सीखने का प्रयास करते हैं, खड़े ओकर सीखना स्टार्ट करते हैं, गूम गूम के पढ़ना स्टार्ट क कैसे के अतिरिक्त सभी के कारण अधीगम एच्छमता उत्पन हो सकती है किसका जबाब है यह कि वह कौन सा कारक है जिसके कारण बच्चों में अधीगम की असक्ता उत्पन हो सकती है लर्निंग डिसिबलेटी उत्पन नहीं हो सकती है किसका जबाब हो सकती है यह जबाब आपको जबाब देना है कहते हैं सब जनम से पहले मा के द्वारा पहले क्वेश्चन को थोड़ा सा ठीक करिएगा इसमें रहेगा नहीं हो सकती है प्लीज एक बार पढ़िएगा यह रहे के कारण नहीं होगा क्या जबाब रहेगा आपका आपका जबाब रहेगा जनम से पहले माका मदिरा सेवन हो सकता है वहिए इसके कारण मंद बुद्धीता के कारण भी हो सकता है कता है दिमागी बुखार वगेरा आजये इसके कारण भी हो सकता है लेकिन किसके कारण नहीं हो जी हाँ सांदर जबाब है आपका देखिया आपको भी मालूम है यदि मा कोई ड्रक्स वगरा लेती है इसका इंपेक्ट बच्चे के माइंड के उपर आता है यदि बच्चे का IQ लेवल बहुत ज़्यादा कम चला गया है तो भी उत्पन हो सकती है कहता है यदि कोई डिजीज बच्चों में रही है जन्म के समय पर उसके कारण हो सकती है लेकिन आपको मालूम है सिक्षक की सिक्षन सैली के कारण बच्चों में क्या नहीं हो सकती अधिगम असक्ता अधिगम एच्छंता उत्पन नहीं हो सकती ये आपको ध्यान रटना है अगला कहता है कि इन में से करना नेक्स कहता है एकी प्रकार की गत्यात्म किरिया को बार बार दोहराना क्या जबाबर रहेगा आपका यहाँ अंसर जो पहला रहेगा Jaro DH नहीं है वहिया जी यह प्रितिभा साली जो बच्चा है आपका, ये जो स्रेश्ट बालक है आपका, उसमें भी आपको असर्थता देखने को मिल सकती है, कहता है अन्ञिब बच्चों को धंकाना, और ये वाला जो आकरामक व्यावार है आपका, ये कौन से बच्चों में रहेगा, ये अपराधी रूप से पढ़ने की बात कर रहे हुआ आपके का सब्दों पर पलट वार कर नहीं जाना ये ही आपका क्या रहेगा disability रहेगा six का answer क्या रहेगा d answer नहीं रहेगा लाड़ो एक ही प्रकार की गत्यात्म क्रिया को बार बार दोहराना ये असक्तिता नहीं है मेरे भाई असक्तिता तो क्या रहेगी आपकी बच्चा पठन नहीं कर पा रहा है ये देखेगा बच्चा क्या नहीं कर पा रहा है पैचान नहीं कर पा रहा है बच्चा क्या नहीं कर पा रहा है अंतर नहीं कर पा रहा है ये क्या है आपकी ये disability रहेग आपकी तो अंसर क्या रहेगा चेक करेंगे 6 का भी अंसर रहेगा इसको याद रखिएगा मज़ा आगया आपके अंसर को देखकर नाचना स्टार्ट कर दिया है आप सभी ने लेकिन अभी मंजिल दूर है लेकिन इतनी भी दूर नहीं है कि दिखाई ना दे आपको कहता है यह ऐसा सोना चाहिए आप सभी को कि हमारी तैयारी अच्छी है खुश रहिएगा अभी क्योंकि अब समय आ गया है खुश रहने का बिंदास रहने का सिक्षा निम्न लिकित मैंसे क्या है इसका जबाब आप सभी को आता है अंतिम समय में वो कहता है भईया सब कुछ यही रह जाता है कहता है इसमें परिवर्तन होते रहते हैं इसमें हमेशा उन्नती की तरफ आप चलते हो इसलिए आंसर क्या रहेगा आपका उपियुक्त सभी रहेगा सिक्षा आजीवन चलने वाली प्रक्रिया, सतत चलने वाली प्रक्रिया, विकास की प्रक्रिया उन्नती की प्रक्रिया इसलिए आपने सेवन का अंसर क्या दिया है डी अंसर दिया है बहुत बड़िया अंसर आपका और सही है यहाँ पर अगले वाला प्रसन क्या कहता है मुझे लगता है थोड़ा सा इसमें हम सोचेंगे जरूर एक बार क्योंकि प्रेसन अच्छा जो आ गया है आपका कहता है सिक्षा मनुशिकी जन्म जात सक्तियों का स्वभाविक समरस तथा प्रेगती सील विकास है कथन निम्न लिकित में से किसका रहेगा सांदर वाला जबाब है ये कतब पैस्टॉलजी का रहेगा हरवर्ट स्पिंसर का रहेगा फ्रोवेल का रहेगा या टी रेमंट का रहेगा देखो भाईया ये जो पैस्टॉलजी है ये सभी को मालूम है ये स्विट्जर लेंड निवासी है ये कहा के sweet jar land निवासी है मजा आएगा भई इनको जान कर पढ़का रेक बर आपको कहते हैं साब इन्होंने कहा जो बच्चा रहता है सुनिएगा ज़रह क्या कहा है इन्होंने जो बच्चा होता है वो किसके समान है ब्रक्ष के समान है ये कहा है इन्होंने कहता है बालक पौधे के समान है और यहाँ पर क्या कहा पैस्टोलजी ने बच्चा किसके समान है ब्रक्ष के समान है जैसे ब्रक्ष वातावरन से पोशन लेता है ठीक वैसे ही बच्चा भी पोशन कहा से लेता है अपने वातावरन से लेता है इसलिए इनोंने कहा कि सिक्षा वो होती है जो व्यक्ति या बच्चे की जनम जाज सक्तियों का विकास करती है, वो सिक्ष्या मानी जाती है, भाईया C जबाब नहीं होगा, B जबाब नहीं होगा, अंसर क्या रहेगा, A अंसर इसका सही है, और A का मतलब है आपका पैस्टॉलजी, पैस्टॉल जी ने क्या कहा कि बच्चा किसके समान होता है ब्रक्ष के समान होता है जैसे ब्रक्ष अपने पोशन तत्व कहां से ग्रहन करता है परिवेश से ग्रहन करेगा इन्वेरमेंट से ग्रहन करेगा ठीक वैसे ही बच्चा भी अपना जो विकास है उसकी दसाए कहां से ग्रहन करता है वो अपने परिवेश से ग्रहन करता है यह जबाब रहा इनका यही वो व्यक्ति है जिनोंने कहा कि भईया सिक्षा में हमें कौन से सिध्धानतों का प्रयोग करना चाहिए मनो विज्ञान के सिध्धानतों का समावेश करना चाहिए वो ही व्यक्ति है ये और ये वो ही व्यक्ति है मेरे भाई जिनोंने अपने बच्चों का जी हां अपने बच्चे का प्रथम वेग्यानिक अध्यन किया बच्चे का सर्व प्रथम क्या किया लाड़ लो कहते हैं सर्व प्रथम वेग्यानिक अध्यन किया गया की द्वारा जिसको क्या नाम दिया था आपने बेवी वाईयो ग्रेफी आपने कहा इसके अलाबा आपको ध्यान रटना है इन्होंने कहा है आपसे कौन सा इन्होंने सिक्षा के लिए समप्रेशन को आवश्यक माना है कम्यूनिकेशन को आवश्यक माना किसके द्वारा पैस्टॉलजी के द्वारा इसके अलावा इन्होंने स्वा अनुभव को जिहां स्वानुभव को या स्वे अनुभव को आवश्यक माना है इसके अलावा इन्होंने क्रिया द्वारा सीखने पर बल दिया है किरिया अधीगम को आवश्यक माना है किसके द्वारा तो आपका जबाब रहेगा पेस्टॉलजी के द्वारा उम्मीद करूँगा किलियर है भाई ये सभी को और जल्दी से आजाएगा अगले वाने प्रेस्निंग की तरफ तो 8 का जबाब क्या रहेगा ये अंसर रहेगा अगला कोश्चन कहता है कि विकार के रूप में साधारन समायोजन दोश कौन से है कहता है what are simple adjustment defect as behavioral disorder कहता है साहब यहाँ पर जबाब आपको देना है कि वो कौन सी कारक है आपके जिसके कारण क्या रहेगा जिसके कारण बच्चों को दिक्कत आती है, परेशा नहीं आती है, किसकी वजह से, कहते हैं समायोजन में दिक्कत आती है, और यह किसके कारण रहेगा, जिद के कारण, जिहां, बहुत ज़्यादा जिद्धी बच्चे होते हैं उसके कारण, कहते हैं, अतीशे, क्या कहा, extreme sensitivity, म बहुत ज़्यादा आक्रामक रहेगा, भाया, तीनों सही है, इसमें आंसर क्या रहेगा, आपका उप्योग्त सभी रहेगा, ना इनका जबाब रहेगा, आपका D, और D कहता है, आपका उप्योग्त सभी, कहते हैं समायोजन प्रभावित होगा, समायोजन में दिक्कत आती ह किसके कारण हमारी जिद्धी पन होने के कारण हम बहुत ज़्यादा संविधन सीर रहते हैं उसकी वजह से और कहते हैं बहुत ज़्यादा आकरामक होने की वजह से भी कुछ लोग ऐसे होते हैं जो मरने मारने पर उतारू हो जाते हैं अगला प्रस्म कहता है कि वे सभी क्रिया कलाप जो सिक्षग वे सिक्षारति द्वारा सुन को आकलित करने के लिए किये जाते हैं जो एक प्रती पुष्टी के रूप में सिक्षण वे अधीगं क्रिया कलापों को सुधारने हेतु सूचना प्रदान करते हैं उसे क्या कहा जाता है क्या उसको उपलब्धी परिक्षण कहोगे परिक्षण कहोगे आकलन कहोगे या अधीगम कहोगे क्या जबाब दिया आपने जिसके द्वारा टीचर कहा आपने स्टूडेंट कहा आपने स्विम को आकलित करने के लिए किये जाते है जो प्रतिपुष्टी के रूप में सिक्षक वे अधिगम को सुधारने है तू सुचना प्रदान करते है लाड़ लो एक बात न neकलीजेगा जहां पर भी आपने जाचने की बात की है जहां भी आपने सुधारने की बात की है वहां 100% आपको क्या नाम देना होगा आपको आकलन जबाब देना होगा आपको कहते है साहब इसके आधार पर एक तरफ तो आपने क्या कहा कि सिक्षण और अधीगम की यह याद रखना है अपने को कहते है सिक्षण और अधीगम की जो प्रक्रिया रहेगी उस प्रक्रिया की प्रभावसीलता का हमें ग्यान होता है ये अपने को समझना होगा सिक्षण अधिगम की प्रेक्रिया की प्रेभाव सीलता की जाच होती है ग्यान हमें मिलता है और यहीं पर आपको बताना होगा कि साथ इसी के अधार पर हम इस प्रेक्रिया में क्या कर सकते है सुधार भी कर सकते हैं यही कारणे आपका अंसर क्या रहेगा बी आंसर रहेगा एसेस्मेंट आपका अंसर रहेगा आकलन आपका जबाब रहेगा जल्दी से आजोएगा next वाले question की तरफ सांधा जबाब है ये कहते था साहब थस्टन तथा लिकर्ट निम्द लिकित में से किसके मापन से समवंदित माने जाते है ये प्रस्ट बड़ा important है ये थस्टन का हलाकी कम पूछा जाता है लेकिन लिकर्ट का कई बार आपकी exams में पूछ रखा है आपसे जब आप सो समझ कर दीजेगा थस्टन एंड लिकर्ट आर रिलेटिज टू दा मेजर्मेंट और विच इज विच ओफ दा फोलोईंग किसके द्वारा कहते सब थस्टन का नाम आया आपके फामने तो मैं बता देता हूं भाई आपको कहते उनिस सो सताईस के असपास कब कहा आपने थस्टन का जबाब दिया 1927 के आसपास कहते सब तुलनात्मक निरने प्रणाली ये कहा आपने क्या कहा तुलनात्मक निरने आपने कहा और जब लिकर्ट की बात करोगे तो कहते सब लिकर्ट ने कब 1932 के आसपास कहते योगात्मक निर्णे नाम दिया है आपने मज़ा आजाएगा देखते है आपका जो जवाब है वो क्या कहता है जी हाँ भी जबाब की तरफ आप ज़्यादा तर जा रहे हो लेकिन हमें देखना है भाई क्या जबाब रहेगा आपका कहता है साब योगात्मक निर्धारन कह दीजेगा तुलनात्मक निर्णे किस के द्वारा जबाब रहेगा थस्टन के द्वारा ये आपको ध्यान रहेगा और जब लिकट का नाम आएगा तो आप कह दीजेगा योग निर्धारन विधी कह दीजेगा जवाब तो आप समझ गे होंगे अपनो अंसर क्या रहेगा इसका बी जवाब मुझे ज्यादेता नजर आ रहा है कुछ ने यह जวा भी दिया है कतसाब अभी वरत्ति के साथ में क्या रहेगा आटिट्यूट के साथ में उसके मेजर्मिंट के संधर्व में सर्व प्रथम जो प्रयास है वो किस के द्वारा किये गए सबसे पहले प्रयास सर्व प्रथम प्रयास किस के द्वारा थस्टन के द्वारा किया गया कब किया गया नाइंटीन ट्वेंटी सेवन में किया गया, कौन सा परिक्षन बनाया, तुलनातमग निरने परिक्षन बनाया, और क्या कहोगे, लिकट भाली बात कहोगे, योग निर्धारन, और कब नाइंटीन थर्टी टू में कहोगे, थर्टीन ने बुद्धी का सिधान्त दिया है आपसे मैंने किसके बारे में पूछा है आपसे मापन के बारे में पूछा है और किसके मापन के लिए उन्होंने काम किया तो जवाब क्या रहेगा आपका अभी व्रती रहेगा कोई बात नहीं एक्जैम कर टाइम है आपके लिए नया समय है तो नये प्रेस्ण भी आने चाहि क्या जवाब रहेगा आपका उद्धीपन क्या है कोई वस्तू हो सकती है कोई परिस्तिती हो सकती है कोई क्रिया हो सकती है जो हमारे व्यभार को क्या करती है उत्तेजित करती है संतूलित करती है और निर्देशित करती है ये वाला कथन किसका रहेगा जल्दी से जबाब देजेगा 12th का अंसर क्या रहेगा मजा आएगा आपको और जबाब क्विकली आजाना चाहिए Boring तथा Lengfield रहेगा क्या Classy Mead Goodwin रहेगा क्या Thompson रहेगा या जबाब MacDougal रहेगा देखेगा उद्दीपक किसे कहते हैं घबराना नहीं कहीं पर भी उद्दीपक कोई व्यक्ती हो सकता है कोई वस्तू हो सकती है कोई इस्थान हो सकता है कोई क्रिया हो सकती है जो आपको कारी करने के लिए तयार करती है अब वो क्या रहेगा किस ने कहा है ये तो याद रखेगा ये किस के द्वारा कहा गया Boring और Lengfield के द्वारा कहा गया मेरे बहुत सारे teacher friends है जिनका जबाब सही आया है ये answer उन्होंने दिया ये कुछ factual questions होते हैं जिनको आपको याद रखना होगा बार बार आपको कह देता हूँ कि exam हमारी नजदीक है अभी इस exam में एक copy आप बनाईएगा मेरा कहना है आप लोगों से एक copy बनाईए एक register बनाईए और जो भी नया present आप देखते हो please मेरा request है आप से उसको note करें आप कि अर ये present नया आया है ये topic नया आगया है ये कोई point नया आगया है उसको समाल के रखिएगा और उसको बार बार रिवीजन करिएगा मेरा कहना आप यही है ये तरीका है आपके पढ़ने का ये तरीका है आपका प्रस्णों को सही करने का copy बनाईए, register बनाईए कोई नया प्रस्ण आता है लिखिए उसको और लिखने के बात में उसको बार बार आप याद करेगा, मज़ा आएगा आपको कहते है कवी कहा कलाकार कहा दाडसनिक कहा, वग्यानिक कहा निम्द लिकित में से किस व्यक्तित वो प्रकार में आते है देगो भईया कवी कहिएगा कलाकार कहिएगा दाडसनिक कहिएगा और वग्यानिक कहिएगा एक बात तो कहना पड़ेगा कि कही ना कही इनका संवंद किस के साथ होता है इनका संवंद होता है चिंतन के साथ में ये तो आपको भी मालूम है इनका समवन्द किसके साथ रहेगा देखो भईया कलपना के साथ भी इनका समवन्द रहेगा ज्यादतर आपने देखा है कि ये कहा पर ये अध्यनसील रहते है भईया अध्यनसील कह सकते हो आप चिंतन सील आप कह सकते हो अब इस प्रकार के जो व्यक्ति रहेंगे देखो भई इस प्रस्ट का गलत जबाब आप दोगे तो थोड़ा था देखो भई मैं नराज रहूँगा आपसे जिन्होंने भी जबाब दिया है प्लीज मेरी दर्खवासत है आपसे थोड़ा कॉंसेप्ट पढ़ना स्टार्ट कर अंतर मुखी कौन होता है वहिर मुखी कौन होता है उबह मुखी कौन होता है लेकिन उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि ये कैसे होते है चिंतन सील होते है कैसे होते है कलपन सील होते है अधियन सील होते है इनका जबाब रहेगा 13 का ए अंसर रहेगा इसको चेक करें के एक बार फिर दोबारा से और जल्दी आ जाईएगा अगले वाले प्रिस्न की तरफ कहता है इस्टेनफोर्ड विने परिक्षन 1937 में संसोधित अन्य किस नाम से जाना गया ये आपको जबाब देना है क्या जबाब दोगे जब इसमें संसोधन किया गया आपने कब जबाब रहेगा 1937 में ये तो इस्टेनफोर्ड विने परिक्षन है ये तो कब किया गया आपको याद होगा 1916 में किया गया कब किया गया 1916 में किया गया कहाँ पर किया गया अमेरिका में किया गया अमेरिका की यूनिवर्सिटी में किया गया जिसका नाम क्या था स्टेनफोर्ड था किस के द्वारा किया गया कहते साहब टर्मन के द्वारा किया गया जिहां टर्मन के द्वारा ये आपको ध्यान रखना है लेकिन कहते हैं कि 1937 में ये किस के द्वारा किया गया कहते है साहब ये M.M. मेरिल के द्वारा किया गया कब किया गया तो आपका जबाब रहेगा 1937 में M.M. मेरिल के द्वारा किया गया कब, 1937 में और चुकी मेरल के दौरा किया गया इसलिए क्या नाम रहेगा आपका, उसका नाम आपको देना है जीहा टर्मन मेरल परिक्षण नाम दिया है विने साइमन परिक्षण में संसोधन किये गए, जहाँ पर 16 में मेजर किया गया नाम क्या दे दिया आपने टर्मन मेरिल परिक्षन क्योंकि इसके साथ में क्या रहे तर्मन की भूमी का हमेश्वा से ही सराहन ये रही है तो प्लीज एक बाद चेक कर लिजेगा इसका अंसर 14 का अंसर क्या रहेगा आपका बी रहा क्या हुआ था यहाँ पर इतना ध्यान रख लिजेगा इस परिक्षन में इस बार क्या किया गया कुछ अंक गणित के प्रस्न जोड़े गए क्या हुआ कुछ अंक गणित के प्रस्न जोड़े गए कब टर्मन मेरिल परिक्षन में 14 में क्या किया आपने कुछ अंक गणित वाले प्रस्न जोड़ दिये गए जबाब क्य रहेगा टर्मन मेरिल परिक्षन उम्मिद है यहां पर गलतिया नहीं करोगे आपका सही है बढ़ाई आप सभी को और यूहीं सही जबाब देते रहेगा आगे बढ़ते रहेगा क्योंकि एक्जान के दिन अब दूर नहीं है सलेक्षन की घड़ी आ चुकी है सफलता की घड़ के होंगे अगला प्रस्म कहता है कि सिक्षा मनो विज्ञान अध्यापक स्रेजन की आधार सिला है कथा निम्न लिकित में से किसका रहेगा मैं चाहूंगा भईया इसका आंसर आप थोड़ा सा जोड़दार देने चाहिए मज़ा आएगा इसका आंसर देखना चाहूंगा क् फिफ्टिन में मुझे ए जबाब नजर आ रहा है कुछ ने भी जबाब भी दिया है मैं देखना चाहूंगा एक बार की रिजल्ट क्या रहेगा आपका ए जबाब रहेगा बी जबाब रहेगा चेरे पर इसमाइल भी है कईोंने सहनाई के नम पर दिल बाग बाग कर गया है जी हाँ बिलकुल सहनाई बजने चाहिए कामियावी वाली सफलता वाली आपकी जीत वाली स्यादी विवा वाली नहीं वो तो बजी जाएगी साब अभी कामियावी वाली जरूरी है देखो यहाँ पर थोड़ा सा गलत कर गए आप लोग पहले ये क्लियर करवा देता हूं फैसら आप लोगों को तो छटा अब उलज गए आप लोग प्रस्ण में अब उलजे कैसे हो जड़ा देख लेते हैं एक बार इस प्रस्ण को थोड़ा सा मैं उस रूप में बताता हूं जिस रूप में आपने पढ़ा था क्या कहा ज्रा देखते है कैनसा सिक्षा मनोविज् अध्यापको अब जबाब दीजेगा क्या रहेगा आपका अध्यापको की तैयारी की आधार सिला है अब आप मुझे बताईएगा कि क्या जबाब रहने वाला है अभी आपका आधार सिला है क्या क्ल्यू मिला कुछ अभी आपको कि अब आंसर क्या रहेगा जल्दी से बता दीजेगा कि सिक्षा मनो विज्ञान अध्या पको की तैयारी की आधार सिला है ये किस ने कहा जल्दी से बता दीजेगा मुझे लगता कि अब गलती नहीं होगी अब आपकी अब गलती नहीं होगी जल्दी से बता दीजेगा क्या जबाब रहेगा उल्जे नहीं पड़ा ही नहीं हूँ कोई बात नहीं जल्दी बताईगा क्या अंसर रहेगा भी इस प्रस्पन का जल्दी से समझ गए अपनो बस language में गच्छा खा गए अपनो language में उलज गए आप मुझे मालूम था आपको अरे दादा मैंने नहीं गच्चा खाया पल्टी नहीं मारी आईए प्रेस्ट पर ही आ रहा हूँ उसी प्रेस्ट की लेंग्वेज को आसान किया है आपके लिए अरे लाड लो किस ने कहा था ये इसकीनर ने कहा था ये इसकीनर ने कहा लेकिन कौन से वाले इसकीनर ने तो याद रखेगा चार्ल्स इसकीनर ने कहा है ये क्योंकि यहां केवल इसकीनर लिखा हुआ है आपको कई एग्जैम में आपको 2 स्कीनर मिल जाए BF स्कीनर मिल जाए Charles स्कीनर मिल जाए तो आपका अंसर क्या रहेगा Charles स्कीनर रहेगा अरे लाडलो मैं पल्टी नहीं खाई थी मैंने उल्टा आपके प्रेस्ट को आसाम किया था मैंने तो कि उस प्रस्म में आप उलज गए थे आंसर क्या है इसका चार्ल्स इसकी न रहेगा घबराईएगा नहीं टीचर हूँ मेरे भाई पल्टी नहीं खाऊंगा उल्टा आपको लाइन पर लेकर आऊंगा कि आपने वो समझ में नहीं आया तो उस प्रस्म को हम इस तरह से भी पूछते है और आपने इस तरह से ही इसको पढ़ा भी होगा उम्मीद समझ में आगे है अभी चलते है आगे आज आईएगा अगले प्रस्म की तरफ कहते है साहब जिंदगी में सफलता पाने के लिए हर कोई पाने चाहते हैं, मैं भी चाहता हूँ, आप भी पाना चाहते हो, कहता है जिल्दगी में सफलता पाने के लिए थोड़ा जोखिम उठाना ही पड़ता है, कहता है साहब सीडिया चड़ते समय, सीडिया चड़ते समय उपर जाने के लिए दीचे की सीडी से पैर हटाना पढ़ता है ठीक वैसे ही देखो भाईया सफलता पानी है अभी तो अब comfort जॉन से बाहर आईए आराम से बाहर निकलिए और अब थोड़ा सा मजबूत बनाएं अपने आपको फॉलाद बनाएं अपने आपको और संघर्स की राहा पर चले smart बने मैं नहीं कहना start करो उसी को बार-बार मत पड़ी जो आता है आपको जो समझ में आ गया आपको जो आसान लग रहा है आपको उसे बार-बार मत पड़िए अब उसको revision करिए जिस में आपको तकलीफ है आपको परेशन ही है आपको यही है सफलता का मूल मंत्र जल्दी आजईएगा अगले question की तरफ मनों विज्ञान निम्न लिकित में से कौन सा विज्ञान है भाईया किसका विज्ञान माना जाता है बहुत आसान प्रेस ने ये पहले आपने आत्मा का बताया था प्लेटो जैसे लोगों का नाम आता है प्लेटो कहिएगा और अस्तु ऐसे लोगों का आता है कहते है साहब मस्तिस्क आपने बताया है जब मन या मस्तिस्क का नाम लिया तो भाईया इसमें आपने कहा पांपो नोजी जैसे लोगों का नाम बताया आपने जॉन लॉक जैसे लोगों का नाम बताया आपने फिर आपने चेतना का अध्यन बताया चाया, बिलियम, जेम्स वगेरा की बात करिएगा उनके साथियों की बात करिएगा उनका नाम आता है और जब हम वर्तमान में बात करते हैं जी हां वर्तमान कहिएगा इसे क्या माना है आपने तो भाईया इसको बताया व्यवहार का विग्यान और इसमें वाटसम का नाम भी आएगा मालू में आप लोगों को इसमें बुडवर्थ का नाम भी आएगा मालू में आप लोगों को मालू में साथ इसी में नाम आएगा आपका पिल्सवरी का नाम आएगा मालू मैं आप लोगों को इसी में नाम आएगा विलियम मैकडूगल का नाम आएगा लेकिन हमें जो याद रखना है कि भाईया वनो विग्यान क्या है आज की तारिक में तो आपका जबाब रहेगा व्यवहार का विग्यान सबसे पहले सर्व प्रिथम आपने क्या कहा था इसको तो जबाब रहेगा आपका आत्मा का विग्यान लेकिन जो हाल आत्मा का हुआ जो हाल मस्तिस्क का हुआ वो ही हाल चेतना का हुआ और वर्तमान में क्या है ये व्यवहार का द्यान है इसलिए इस यात्रा को बड़े खूबसूरत सब्दों में किसके द्वारा वुडवर्थ की द्वारा बताया गया कि वुडवर्थ ने कहा आत्मा जिहां मनुविज्ञान ने सबसे पहले आत्मा को छोड़ा मस्तिस्क जिहां को क्या किया आपने आत्मा को त्याग दिया छोड मस्तिस को त्यागा चेतना को क्या किया भहिया ये खो दिया इसको और किसे धारण किया व्यवहार को धारण किया है जल्दी से आजएएगा अगले प्रेसन की तरफ ये प्रेस में कई बार करवा चुका हूँ आपको तो मुझे हैरानी नहीं होगी कि इसका जबाब आप सभी सही दे दो तो मज़ा जाएगा क्या कहा बालक एक पुस्तक है जिसका सिक्षक को अध्यन करना आवश्यक है कतन निम्न लिकित में से किसका रहेगा बड़ा अच्छा प्रेसन है ये बालक एक पुस्तक है जिसका सिक्षक को अध्यन अंत्त करना चाहिए ये वाला statement किसका रहेगा आत्मा निकल गई है मालूमे मेरे भाई और क्या जबाब आपको देना है इसका रूसो कहना है पैस्टॉलजी कहना है फ्रोवेल कहना है और इसकिनर कहना है क्या जबाब रहेगा मुझे बावनों मैं इसका गलत जबाब नहीं दो गया क्या रहेगा रूसो इसका आंसर रहेगा भी जबाब आप दे रहे हो मुझे नहीं लगता कि आप क्यों जबाब भी दिया है इसको ये प्रस्ट मैंने मेरी क्लास में करवा रखा है केवल ये चेक करना चारा था कि कितने सही जबाब देते हो कितने गलत जबाब देते हो और कितना रिवीजन करते हो कितना क्लास को ध्यान से देखते हो भया केवल चेक करना उदेश था कईयों ने सही दिया है लेकिन कुछ जबाब गलत भी आये है कहते हैं बैंडूरा पारस पर एक नियत वाद में विश्वास करते थे इसका अर्थ रहेगा कहते हैं बैंडूरा believed in mutual determinism this means क्या जबाब रहेगा इसका थोड़ा सोचिएगा समझिएगा सब्द थोड़े कठिन हो सकते हैं जोकि मैंने पहली बार इस प्रस्ण का अभ्यास आपको करवाया है क्या कहता है ये बैंडूरा पारस पर एक नियत वाद में विश्वास करते थे इसका अर्थ है कहता है परिवेस और व्याभार एक दूसरे के कारण बनता है क्या बात कही है परिवेस व्याभार से और व्याभार परिवेस से बनता है कहता है किसी का परिवेस किसी के व्याभार के कारण बनता है कहता है किसी के व्याभार से किसी का परिवेस एप्रेभावित रहता है किसी का व्याभार किसी के परिवेश में स्वतंत्र रहता है देखो क्या खुबसुरत बात कही है कहते है साहब जिन लोगों का व्याभार अच्छा होता है उसकी उपस्तिती से उनकी प्रेजेंस से वो वातावरन सांदार बन जाता है और मेरे लाड़लो जहां वातावरन सांदार होता है वहां लोगों का व्याभार भी सांदार हो जाता है आपने देखा होगा कि कईवार हम लड़ते रहते हैं जगरते रहते हैं तू तड़ाके से बात करते हैं लेकिन जब हम किसी होटेल में खाने के लिए जाते हैं भाबानी बोला मैंने अच्छे होटेल में खाने के लिए बोला है मैंने वहाँ जाते ही आपकी तहजी बदल जाती है क्यूं environment के कारण कुछ लोग ऐसे होते है जो आप से छोटे हैं और वो हमेचा लड़ते जगरते रहते हैं लेकिन जैसे ही आप वहाँ गए उनका व्याभार बदल गया समझ गए आप लोग अंसर क्या रहेगा 18 का फर्स जबाब रहेगा आईए अगले प्रेस्टन की तरफ Growth of the Mind पुस्तक के लेखक कौन है कहता है इसका जबाब मुझे आप से लेना है जल्दी से बता दीजेगा किस के द्वारा ये लिखी है सरफ पार्टी करेंगे ना आपकी एक्जैम के बाद में क्यों चिंता करते हो एक बार जल्दी से एक बार आपका सलेक्शन आपका हो जाए उसके बाद में पार्टी ही पार्टी है चिंता नहीं करें आप लो क्या जबाब रहेगा आपका ग्रोथ ओफ दा माइंड पुस्तक किस के द्वारा लिखी गई है क्वेशन नमर 19 का अब जल्दी से जबाब दे दीजेगा उननिस बाद प्रेषन क्या कहता है आपके लिए ग्रोथ ओफ दा माइंड पुस्तक किस के द्वारा लिखी गई क्या वर्दाहीमर के द्वारा कौफका के द्वारा कोहलर के द्वारा जल्दी से रेप्लाई कर दीजेगा परियावरन परिवेस सर आप पार्टी में नहीं थे सुनील जी बिलकुल नहीं थे पार्टी में जी हम अब अगला प्रेस्ट आपके सामने है जल्दी से इसका जबाब दे दीजेगा क्या कहा आपने क्वेशन कहा है ग्रोथ आफ दा माइंड पुछतक के लेखा कौन रहने वाले कमेंट्स रुख गए भाई क्या कारण है जरा बताईएगा जल्दी से कमेंट्स रुखने का कारण क्या रहा क्या जवाब नहीं दे रहे हो आप या प्रेस्ट नहीं थमज़ में आया आपको अंस किसका माना जाएगा वू एमांग दा फॉलोइंग होल्ड्स दा ब्यूज देट दा इस्पीर ओफ लेंग्विज डेपलिप्मेंट इस फॉस्टर इन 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 फ्रेंसी इन गल्स देन बॉई क्या जवाब रहेगा जिहां जवाब आपने बी जवाब दिया है सी जवाब दि दिवारा दिया गया जवाब क्या देना है आपको बी जवाब आपको देना है बी का मतलब होता है आपका कौफ का अंसर रहेगा या कैता है लड़कों की अपेक्श लड़कियों की बारे में पूछा है आपसे क्या जवाब रहेगा जल्दी बता दीजेगा कैता है इकास लड़कियों में तेज होता है लड़कों की तुलना में ये स्टेटमेंट किसका रहेगा तो याद रखेगा किसके द्वारा एनास्टिसी ने कहा है ये किसके द्वारा एनास्टिसी ने कहा है भी जबाब आपका बिलकुल सही है अगला प्रेस नों क्या कहता है कि सोरों मैं उच्छ मानसीख सक्तियों का प्रयोग करने की छमता में व्रद्धी हो जाती है परंतुबह प्रोडों के समान उनका प्रयोग नहीं कर पाता है कथन किसका रहेगा जल्दी से बताईएगा The ability to use higher mental powers increase in the adolescent What? He is not able to use them like an adult It's the statement of which of the following क्या जबाब रहेगा इसका सोच समझ कर आपको जबाब देना है क्या जबाब Jerome को देना है, Harlock को देना है Crow Crow को जबाब देना है या Carl Garrison को जबाब देना है मुझे लगता है या गलती नहीं करोगे ये किस ने कहा है, ये Crow Crow ने कहा है और कई बार क्या ध्यान रटना है आपको कई बार ये यू नहीं मिलेगा आपको ये नहीं मिलेगा कई बार आपको और इसके ज़गा क्या मिल जाएगा ज़रा देखिएगा कई बार ये नाम भी आपको मिल जाएगा कौन से वाला Alice Crow भी आपको मिल जाएगा लेकिन Alice Crowe आपको मिले तब भी जबाब यही रहेगा चाहे जबाब Crowe एवं Crowe मिले तब भी जबाब आपका यही रहेगा तो थोड़ा सा इसकोज ध्यान रखेगा किसने कहा कि इस age में आते आते बच्चों में मानसिक छमताएं विक्सित हो जाती है लेकिन वो बड़ों के समान, वयसकों के समान, उनका प्रयोग नहीं कर पाता, ये किस ने कहा है, ये Alice Crow ने कहा है, तो 21 का अंसर क्या कहेगा, चाहे आप भी जबाब क्रो क्रो कह दीजेगा, और क्रो क्रो नहीं भी मिलता है कई बार, तो आपको especially क्या मिल जाएगा, Alice Crow मिलेगा जो भी मिले, आपका जबाब ध्यान रखना है आपका, अगला question क्या कहता है, देख लेते हैं एक बार, कहता है समवेग जन्मजात तथा मौलिक होते हैं, कथा निम्न लिकित में से किसका है, मुझे नहीं लगता कि इसका जबाब आप गलत दोगे, 100% सभी का जबाब सही रह देगा ये, कहता है, emotions are innate and fundamentals is the statement of which of the following, किस ने कहा ये, क्या कहा है, किसा आप समवेग जन्मजात होते हैं, मौलिक होते हैं, क्या good enough ने कहा है ये, क्या जर्सिल्ड और होल्यम ने कहा है, ब्रजेज ने कहा है, या वाट्सन ने कहा है, मुझे मालू में इसका जबाब आप गल जन्म के बाद, कब, जन्म के बाद, और वो भी लगबक कब से, दो या तीन माहा से उत्पन होते हैं, प्रेकट होते हैं, किस के अनुसार, जब आप रहेगा, ब्रजेज के अनुसार, वाट्सन ने कहा, ये जन्मजात होते हैं, ये कहा भाई इनोंने, जन्मजात होते हैं, क वाई को बताया क्रोध को बताया इंगर को बताया फियर को बताया अफेक्शन कहिए मौलेक समवेग बताया किसी भी बच्चे आपको ध्यान रखना है इसका मतलत 22 आंसर क्या रहेगा फिलंत– जल्दी, आगले वाले question की तरफ मुझे लगता है ये आसान present है ये और केवल और केवल चेक करना है कि आप जल्दबाजी में भी गलाच जवाब देते हो या सही जवाब देते हो जल्दी से मुझे बता दीजेगा बिना ज़्यादा समय लिये हुए कहता है बाल लिया वस्ता काल निम्न लिकित मैंसे कब से कब तक माना जाता है मुझे नहीं लगेगा यहां गलत करो गया हलाकि ऐसे present मुझे लगता है कि बाए हाथ के खेन होंगे आप सभी के लिए लेकिन फिर भी देखना मेरा फर्ज है क्योंकि मालूम चल जाएगा मुझे इस बहाने से कि आपके present और उनकी तयारी कैसी है हासी जवाब रहेगा exactly जवाब दिया आप सभी ने छैसे बारे कहा है exactly सही कहा है आपने आगे जो question रहेगा बहुत बहुत धन्यबाद आपका गुर्जी जी बहुत धन्यबाद आपका जो इतना प्रेम और इतना इसने सम्मान दिया आपने बागी मैं बहुत छोटा इंसान हूं मेरे भाई के मैं तयारी में विश्वास करता हूँ और मेरा अवार्ड तो आप हो मेरे मेरी उपलबदी आप हो मेरा सब कुछ आप हो आप हो तो मैं हूँ बढ़ना इस नाचीज की हैसियत ही क्या है तो मुझे आपका प्रेम चाहिए आप लोगों का साथ चाहिए विश्वास चाहिए उससे बढ़कर कुछ नहीं चाहिए क्या कहा अधीगम वक्र में पठार दरसाता है बड़ा ही अच्छा रहेगा ये वाला जबाब और तुरंट इसका जबाब दे दीजेगा क्या कहा आपने अधीगम वक्र में पठार वाली इस्तिती क्या जबाब है आपका क्या 6 से 7 से 13 नहीं भाई 6 से 12 ही ज़्यादा सही माना जाता है आपका ध्यान है आपको जल्दी से एक बार जबाब देंगे इसको बहुत सांदार वाला जबाब है ये दो व्यक्ति है या एक ही सर है क्रो क्रो भाई दो है ये एक आलिस क्रो है एक जी हाँ आलिस क्रो दो क्रो बनते है ये एक लिस्टर क्रो है ये ध्यान रखेगा एक तो कौन सा लिस्टर क्रो है एक तो और एक कौन सा है अलिस क्रो है एक व्यक्ति नहीं है मेरे भाई दो व्यक्ति है ये लिस्टर क्रो और अलिस क्रो यहाँ थोड़ा सा आपको देखना पड़ेगा एक बार मज़ा आएगा भाईया इसमें कोई संदे नहीं है यह प्रसन थोड़ा सा इंट्रेस्टिंग है यह जोरदार प्रसन है यह और गलत होगा यहाँ पर देखेगा यह जो पठार दरसाता है न मेरे भाई यह जो पठार होता है यह कैसा होता है यह एस्थाई होता है थोड़े समय के लिए होता है यह इस्थाई नहीं होता है ध्यान रखेगा कहता है साहब यह आ सकता है थकान के कारण आ सकता है यह अरूची के कारण भी हो सकता है यह ये जटिलता के कारण भी आ सकता है ये कहता है जब पूर्व ग्यान आपका मदद ना करे पूर्व ग्यान आपकी साहिता ना करे तब भी आ सकता है ये लेकिन लाड़नों मेरी बास सुन लीजेगा भी एक बार बहुत जोड़दार प्रेस्न है ये लेकिन इसका जबाब आपको क्या देना है ये जबाब आपको देना है स्वते पुन्हे प्राप्ती जबाब देना है इसका केवल सुन्य अवस्था नगर्ने सुधार नहीं दे सकते आप लो क्योंकि ये जबाब उल्जा देगा आप सभी को ध्यान रखेगा डी आंसर मत दीजेगा इसका आंसर आपको क्या देना है इसका आंसर आपको देना है स्वते पुन्हे प्राप्ति क्यों कहा मैंने तो कि पठार एक एस्थाई इस्थिति होती है ये इस्थाई इस्थिति नहीं होती है कहते है साहब जब आप रोचक बना देते हो सिक्षन को य मेरे भाई वो पठार की इस्तिती गायब हो जाती है खतन हो जाती है और वो पठार जो रुकी हुई इस्तिती है उसमें प्रेगती आने स्टार्ट हो जाती है इसके जबाब क्या कहा आपने स्वतय पुनय प्राप्ति मुझे मालूम था कि इस प्रस्ट में गलती होने के चांस रहेंगे यही कारण था कि इस प्रस्न को लेकर आया हूँ कि पठार सब्द आते ही हमारे मन में क्या आजाता है कि अधीगम रुक गया है लेकर आपको मानू मैं यह इस्था ही नहीं होता एस्था ही इस्थिती होती है यह स्टार्ट होती है प्रगती इसमें देखने को मिलती है यही कारण है कि 24 में आपको क्या जवाब देना है सी जवाब देना है जल्दी से आजाईएगा अगले वाले प्रस्न की तरफ कहता है मनो लेंगिक विकास की कौन सी अवस्ता में बंध्या करण चिंता जिसको इंग्लिस में कहा आपने कैस्ट्रोरेशन इंग्जाइटी होती है मज़ा आएगा खेल में क्लास में मिलेगा जवाब आपको क्या कहा किस के द्वारा सिगमंड फ्राइड के द्वारा जवाब सोच समझ कर दीजेगा मुझे मालूम है कईयों को जबाब नहीं मिलेगा कई तुके मार सकते हैं इस प्रेशन के लिए लेकर पहले कह देता हूँ मुश्किल नहीं है आसान वाला प्रेशन है ये आप जबाब दे सकते हो कहता साहब एक ऐसी अवस्ता जिसमें बच्चा ये जो लेंगिक अंग होते है बच्चे के जो बच्चों के लेंगिक अंग होते है उनसे बच्चा क्या करता है इंद्रिये सुखो की प्राप्ती करता है इंद्रिये सुखो की प्राप्ती करता है मतलब आपने जो बच्चों के sexual जो parts रहते हैं बच्चा उनको touch करता है इसपर्स करता है उनसे और उसे बच्चों को खुशी मिलती है संतूस्पी मिलती है ये अवस्था कौन सी होती है इस अवस्था को आपने नाम दिया है langic अवस्था कहा है क्या नाम दिया है आपने इसको langic stage कहा है जिसका समय कई बार आप बता देते हो कहते हैं सब 3 से लेकर 6 वर्स या 3 से लेकर 5 वर्स आप इसका समय बताते हो अब होता क्या है इस stage में क्याता बच्चा आपने जो langic अंग होते है उनको touch करता है उन पर हात रखता है कई बार अब ऐसे में कई बार सुना होगा आप लोगोंने जो घर के बुजूर्ग महिलाए होती है दादिया होती है नामिया होती है वो कई बार क्या कहती है बच्चे से कि भईया आपके जो private जो भी answer है तो उनको कहते है साब इनको बिल्ली खा जाएगी इनको काट दिया जाएगा इनको फेक दिया जाएगा इनको इस तरहा के डर डराए जाते है बच्चो को और उसको क्या कहा आपने बंधिया करन कहा है आपने और इसका संवन किस के साथ रहेगा लेंगिक या फॉलिक स्टेज के साथ रहेगा प्लीज इसको चेक कर लीजेगा सांदार वाला प्रेस्ण है ये और कई वार इसमें जवाब आता है एक्जैम में अगला प्रेस्ण क्या कहता है कहता है अधीगम अनुभवों को इस प्रकार से आयोजित किया जाना चाहिए जिससे अधीगम को सार्थक बनाया जा सके नीचे दिये गए अधीगम अनुभवों में से कौन सा बच्चों के लिए सार्थक अधीगम को सुगम नहीं बनाता है ये आपको ध्यान रटना है जोड़दार वाला प्रेस्ण है ये क्या जबाब रहेगा इसका कहता है विश्य वस्तु को केवल याद करने के अधार पर पुन्रा वरत्ती करना विश्य वस्तु पर प्रेस्ण बनाना प्रेकरण पर परीचर्चा और वाद विवात करना प्रेकरण पर प्रेस्तुती करन करना देखो भाईया ये जबाब रहेगा सुगम नहीं बना सकता आसान जबाब है मुझे मालूम है आप गलतिया नहीं करोगे केवल याद करना और पुन्रावरत्ती करना ये कोई प्रभावी नहीं बना सकता यही कारण 26 का जबाब क्या रहेगा ये आंसर रहेगा जल्दी is the study of educational psychology necessary for a teacher कैता है बालक का ज्यान होता है अधिगम सिध्धनतों का ज्यान होता है सिक्षा और व्यू रचनाओं का ज्यान होता है जबाब रहेगा आपका उपियुक्त सभी मतलब या 27 में डी जबाब आपका बिलकुल सही है ये जो व्यू रचनाओं होती है लाड़ो इन पद्दतिया कहा है इनको क्या कहा आपने पद्दतिया कहा है इनको आपने 27 का डी जबाब बिलकुल सही है अगला प्रेस्ट क्या कहता है इवॉलिशन ओफ एजुकेशन थियोरी नामक पुस्तक निम्न लिकित में से किसके द्वारा लिखी गई है इवॉलिशन ओफ एजुकेशन थियोरी किसका जबाब रहेगा कहते है फ्रोवेल के द्वारा एडम्स के द्वारा मेकेंजी के द्वारा या मार्क होकेंस के द्वारा जबाब याद रख लीजेगा एडम्स के द्वारा किसके द्वारा एडम्स के द्वारा जिनोंने दूइ मुखी प्रेक्रिया कहा है वोई Adams रहेगा इवोलुशन औफ दा एजूकेशन थियोरी Adams के द्वारा कहते है साहब सिक्ष्वा-मनोविझ्यान निम्द लिकित में से क्या है कहते है मनोविझ्यान के सिधानतों का सिक्ष्वा में प्रयोग है सही है जबाब जनम से लेकर व्रधा वस्ता तक सीगने के अनुभवों का वरणन है ये कता सेक्षिक परिस्तितियों के मनो वेग्यानिक पक्षों का आध्यन ये भी सही है ये ही कारण है आपका जबाब क्या रहेगा 29 में भी आपका D जबाब सही है और आज का अभी का जो लास्ट प्रेस्न है आपका कि सोरा वस्ता में मानसिक विकास के लक्षन निम्द लिकित में से क्या है कहते साब इसमरती कहोगे कलपना कहोगे रूचियों का विकास कहोगे या उपियुक्त सभी कते साथ इसमरती जो रहती है उसमें क्या देखने को मिलेगी तिवरता देखने को मिलेगी कलपना सक्ती जो है भाईया वो भी तिवर होती है बच्चों को यही कारण है आपने क्या नाम दे दिया इसको दुआबास वपन कहा है और बच्चियों में रुचियों का विकास भी ह होता है, यही कारण है कि इसका जबावभी आपका क्या रहेगा, उपियुक्त सभी रहेगा, मित्रों, दोस्तों, साथियों, मेरे सभी, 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 दिल के अजीज, दिल के टुकडो, अब 맛 दोबारा मिलने वाले थोड़ी देर के बाद में सिक्षन विदियो के जोड़दार प्रस्णों को लेकर उम्मीद है आप सबी मुझे मिलोगे दोबारा जल्दी से आजाईएगा सिक्षन विदियो वाली क्लास में जहां मज़दार प्रस्ण होंगे जोड़ार पाले प्रेस्ट तो मिलते हैं पांच मिनिट के बाद दन्यवाद जोड़ार पांच मिलते हैं